किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube channel DK Kheti Gyan में फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं तीन प्रसिद्ध गेहूं की ऐसी वैरायटी जिनकी बुआई यदि आप अपने खेत में करते हैं तो आप अपने आने वाले समय में अपने गेहूं की फसल से बहुत ही अच्छी पैदावार ले पाएंगे। किसान साथियों, यह तीनों वैरायटी बहुत ही प्रसिद्ध है, आपने ज़रूर इन तीनों की कभी ना कभी बुआई की गई होगी, अन्यथा आपने इनका नाम तो अवश्य ही सुना होगा। किसान भाइयों, पिछले कई वर्षों से ये तीनों वैरायटी ही किसान भाइयों को बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त उत्पादन देती आ रही है। तो किसान भाइयों, यदि आपने इन तीनों में से किसी की अब तक बुआई नहीं की है तो आप एक बार इन तीनों वैरायटी को लगा करके अवश्य देखेगा। निश्चित तौर पर आप भी इन तीनों ही वैरायटियों से एक अच्छी पैदावार ले पाएंगे। तो किसान भाइयों, बात करने वाले हैं HD 2967, Shri Ram super 303 और HD 3086, इन तीनों वैरायटियों के बारे में जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो किसान भाइयों, आपको इन तीनों वैरायटियों के बारे में संपूर्ण जानकारी दी जाएगी, आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, आपको हमारे चैनल पर खेती संबंधित सारी जानकारी मिल जाएगी। किसान भाइयों, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको इन तीनों में से कौन सी वैरायटी अच्छी लगी। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं HD 2967 के बारे में। यह बहुत ही प्रसिद्ध पुरानी किस्म है। तो किसान भाइयों, यदि इसकी बुआई की बात की जाए तो आप इसकी बुआई 25 नवंबर तक कर सकते हैं। यदि इसमें बीज की मात्रा की बात की जाए, जब भी आप इसकी बिजाई करते हैं तो आपको 40 से लेकर 45 किलोग्राम प्रति एकड़ बीज की मात्रा लेनी होगी। इसके पकने की समय अवधि 140 से लेकर 150 दिन की है। किसान भाइयों, यदि इसमें फुटाव की बात की जाए तो आपको इसमें एक पौधे से 15 से लेकर 20 कल्ले देखने को मिल जाएंगे। यदि इसके पौधे की हाइट की बात करें तो इसके पौधे की जो हाइट होती है वह मात्र अट्ठानवे सेंटीमीटर होती है। इतनी कम हाइट होने के कारण यह तेज हवा तूफान में नीचे नहीं गिरती है, जिस कारण से किसान भाइयों को अच्छा उत्पादन देने को मिलता है। यदि इसकी कुछ खासियत की बात की जाए तो इस गेहूं की वैरायटी का दाना मोटा होता है, इसकी रोटी होती है वह भी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। किसान साथियों, आपको इसमें 3 से लेकर 6 सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ सकती है। यदि रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात की जाए तो आपको इस वैरायटी में किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। रोग रहित होने के कारण ही बहुत बड़ी मात्रा में किसान भाई इस वैरायटी की बुआई करते हैं। यदि इसकी कुल पैदावार की बात की जाए तो आप इस वैरायटी से 22 क्विंटल से लेकर 26 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं श्री राम सुपर 303 गेहूं की वैरायटी के बारे में। श्री राम सुपर 303 श्री राम कंपनी की सबसे बेहतरीन और सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली गेहूं की वैरायटी है। यह सबसे उन्नत किस्म मानी जाती है। किसान भाइयों, आप इसकी बुआई अगेती भी कर सकते हैं और पछेती भी कर सकते हैं। दोनों ही अवस्था में यह आपको अच्छी पैदावार देने में सक्षम है। आप इसकी बुआई पूरे दिसंबर माह तक कर सकते हैं। यदि आपको इसमें बिजाई की मात्रा की बात बताऊं तो आपको बिजाई करते समय 40 से लेकर 50 किलोग्राम प्रति एकड़ बीज की मात्रा लेनी होगी।
जब आप अगेती बुआई करते हैं तो आपको 40 किलोग्राम बीज लेना होगा। यदि पछेती बुआई करते हैं तो आपको 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की मात्रा लेनी होगी। इसके जो पकने की समय अवधि है बहुत ही कम है, मात्र 120 से लेकर 130 दिन में यह वैरायटी पक करके तैयार हो जाती है। कुछ किसान भाई ऐसे होते हैं जो गेहूं काटने के बाद गन्ने की बुआई करते हैं, तो आपके लिए यह वैरायटी बहुत ही शानदार है और कम समय में पक कर तैयार हो जाएगी और आपके जो गन्ने की बुआई है वह भी जल्दी से हो जाएगी। किसान साथियों, इसके जो पौधे की हाइट होती है वह मात्र अट्ठासी सेंटीमीटर से लेकर 90 सेंटीमीटर होती है। किसान साथियों, इतनी कम हाइट होने के कारण यह तेज हवा और तेज तूफान में भी सीधी खड़ी रहती है, जिस कारण किसान भाइयों को बहुत ही अच्छा उत्पादन देने को मिलता है। इसमें यदि फुटाव की बात की जाए तो आपको एक पौधे से 10 से लेकर 15 कल्ले तक देखने को मिल जाएंगे। किसान साथियों, आपको इस वैरायटी में हल्के फुल्के रोग देखने को मिल सकते हैं। यदि आप स्टार्ट में ही एक स्प्रे कर देते हैं तो आपको अंत तक कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। किसान साथियों, यदि इसकी कुछ खासियत की बात की जाए तो आपको इसमें तना मजबूत मिलेगा। तना मजबूत होने के कारण यह वैरायटी नीचे नहीं गिरेगी। और किसान साथियों, इसके जो गेहूं का दाना होता है वह मोटा होता है और वजनदार होता है, जिस कारण से यह वैरायटी अच्छा उत्पादन देने में सक्षम है। यदि इसके कुल उत्पादन की बात की जाए तो आप श्रीराम सुपर 303 गेहूं की वैरायटी से 25 क्विंटल से लेकर 28 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं नंबर वन वैरायटी HD 3086 के बारे में। किसान भाइयों, HD 3086 बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़्यादा उत्पादन देने वाली गेहूं की वैरायटी है। आप इसकी बिजाई पूरा नवंबर, पूरा दिसंबर और 10 जनवरी तक भी कर सकते हैं, तब भी आपको यह वैरायटी बहुत ही अच्छा उत्पादन देने में सक्षम है। यदि आपको इसमें बीज की मात्रा की बात बताऊँ तो आपको 45 किलोग्राम प्रति एकड़ अगेती में बुआई करनी पड़ेगी। और किसान भाइयों, 55 किलोग्राम प्रति एकड़ यदि आप पछेती बुआई करते हैं तब आपको बीज की मात्रा लेनी होगी। यह वैरायटी 140 से लेकर 150 दिन के मध्य में पक करके तैयार हो जाती है और आप इस वैरायटी को किसी भी प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हैं। इसमें आपको 4 से लेकर 6 सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। किसान भाइयों, आपको इस वैरायटी में किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। रोग रहित होने के कारण यह वैरायटी किसानों की नंबर वन वैरायटी बनी हुई है। इसके पौधे की हाइट 102 सेंटीमीटर तक होती है, तना मजबूत होता है, जिस कारण से यह तेज तूफान और तेज आंधी, तेज बारिश में भी नीचे नहीं गिरती है। किसान भाइयों, इसकी यदि पैदावार की बात की जाए तो आप इससे औसतन 25 क्विंटल से लेकर 30 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। यदि इसकी आप अगेती सही समय पर बुआई करते हैं, सही समय से खाद डालते हैं, सही समय पर सिंचाई करते हैं, तो आप इससे मैक्सिमम 35 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, मैंने आपको ये तीन वैरायटी बताई है, HD 2967, HD 3086 और श्रीराम सुपर 303। आपको इन तीनों में से कौन सी वैरायटी अच्छी लगी हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और किसान भाइयों, आप इन तीनों में से कोई सी एक की बुआई करके अपनी गेहूं की फसल से अच्छी पैदावार ले सकते हैं। किसान साथियों, इन तीनों ही वैरायटियों में प्रोटीन की मात्रा हाई होती है और इनकी रोटी खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है।
आप इन तीनों वैरायटियों की बुआई उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश इत्यादि इन सभी राज्यों में कर सकते हैं। यह वैरायटी प्रसिद्ध हो या वहाँ पर चलती हो, उन राज्यों में भी आप इनकी बुआई कर सकते हैं और अपने गेहूं की फसल से एक अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको एक अच्छी जानकारी दे पाया हूँ। यदि आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो आप तक पहुँच सके। तो किसान भाइयों, मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।